JAIBHIM, जय भारत, जय संविधान। मैं गौतम रत्ना BAHUJANDastak से। तो साथियों, आज हम बात कर रहे हैं अपने BAHUJAN महापुरुष, और मैं तो इनको राष्ट्र का महापुरुष कहता हूं, ईवी रामास्वामी पेरियार नायकर की, जिनका जन्म 17 सितंबर अठारह सौ उनासी को हुआ और उनका परिनिर्वाण 24 दिसंबर 1973 को हुआ। तो साथियों, हम बता रहे हैं उनके बारे में, उनकी पूरी हिस्ट्री क्या है, और यहाँ जो कट्टर हिंदू और जो ब्राह्मणवादी और मनुवादी लोग हैं वो उनके खिलाफ हमेशा जहर उगलते हैं और उनको, अ, देशद्रोही तक कहते हैं। बहुत अलग-अलग तरह के, अ, जो, अ, कहूँगा कि वाहियात शब्दों का उनके लिए इस्तेमाल किया जाता है, अ, खासतौर से ब्राह्मणवादी लोग इस्तेमाल करते हैं। लेकिन, अ, ये एक ऐसे शख्सियत हैं पेरियार साहब, जिन्होंने इस देश में वंचितों महिलाओं के लिए क्रांति का एक आगाज किया। और आज भी अगर आप तमिलनाडु में देखें तो वहाँ जो, अ, पूरा तमिलनाडु की जो सरकार है उनको बहुत ही सम्मान दे रही है, देती है, और वहाँ के लोग उनको भगवान से कम नहीं मानते। हालांकि मैं थोड़ा सा बताना चाह रहा हूँ, वो भगवान विरोधी थे, ईश्वर विरोधी थे। तो बात करते हैं, दक्षिण भारत में जन्मे पेरियार ने ता जिंदगी हिंदू धर्म और ब्राह्मणवाद का जमकर विरोध किया। उन्होंने तर्कवाद, आत्मसम्मान और महिला अधिकार जैसे मुद्दों पर जोर दिया, जाति प्रथा का घोर विरोध किया। यूनेस्को ने अपने उद्धरण में उन्हें नए युग का पैगंबर, दक्षिण पूर्व एशिया का सुकरात, समाज सुधार आंदोलन का पिता, अज्ञानता, अंधविश्वास और बेकार के रीति रिवाजों का दुश्मन कहा। पढ़िए वो उनकी 15 बातें जिनसे विवाद हुए। नंबर 1, मैंने सब कुछ किया, मैंने गणेश आदि सभी ब्राह्मण देवी देवताओं की मूर्तियां तोड़ डाली, राम आदि की तस्वीरें भी जला दी। मेरे इन कामों के बाद भी मेरी सभाओं में मेरे भाषण सुनने के लिए यदि हजारों की गिनती में लोग इकट्ठा होते हैं तो साफ है कि स्वाभिमान तथा बुद्धि का अनुभव होना जनता में जागृति का संदेश है। दुनिया के सभी संगठित धर्मों से मुझे सख्त नफरत है।
दो, नंबर तीन, शस्त्र प्राण और उनमें दर्ज देवी देवताओं में मेरी कोई आस्था नहीं है, क्योंकि वो मेरे सारे के सारे दोषी हैं। मैं जनता से उन्हें जलाने तथा नष्ट करने की अपील करता हूं। चार, द्रविड़ कड़गम आंदोलन का क्या मतलब है? इसका केवल एक ही निशाना है कि इस आर्य ब्राह्मणवादी और वर्ण व्यवस्था का अंत कर देना, जिसके कारण समाज ऊंच और नीच जातियों में बांटा गया है। द्रविड़ कड़गम आंदोलन उन सभी शास्त्रों, पुराणों और देवी देवताओं में आस्था नहीं रखता जो वर्ण तथा जाति व्यवस्था को जैसे का तैसा बनाए रखे हैं या रखना चाहते हैं। नंबर पांच, ब्राह्मण हमें अंधविश्वास में निष्ठा रखने के लिए तैयार करता है। वो खुद आरामदायक जीवन जी रहा है तो मैं अछूत कहकर निंदा करता है। मैं आपको सावधान करता हूं कि उनका विश्वास मत करो। नंबर छह, ब्राह्मणों ने हमें शास्त्रों और पुराणों की सहायता से गुलाम बनाया है। अपनी स्थिति मजबूत करने के लिए मंदिर, ईश्वर और देवी देवताओं की रचना की। नंबर सात, सभी मनुष्य समान रूप से पैदा हुए हैं, तो फिर अकेले ब्राह्मण उच्च व अन्य को नीच कैसे ठहराया जा सकता है? नंबर आठ, आप अपनी मेहनत की गाड़ी कमाई क्यों इन मंदिरों में लुटाते हो? क्या कभी ब्राह्मणों ने इन मंदिरों, तालाबों या अन्य परोपकारी संस्थाओं के लिए एक रुपया भी दान दिया? नंबर नौ, हमारे देश को आजादी तभी मिली समझनी चाहिए जब ग्रामीण लोग देवता, अधर्म, जाति और अंधविश्वास से छुटकारा पा जाएंगे। दस, आज विदेशी लोग दूसरे ग्रहों पर संदेश और अंतरिक्ष यान भेज रहे हैं। हम ब्राह्मणों द्वारा श्रद्धा में परलोक में बसे अपने पूर्वजों को चावल और खीर भेज रहे हैं। क्या ये बुद्धिमानी है? ग्यारह, ईश्वर की सत्ता स्वीकारने में किसी बुद्धिमत्ता की आवश्यकता नहीं पड़ती, लेकिन नास्तिकता के लिए बड़े साहस और दृढ़ विश्वास की जरूरत पड़ती है। ये स्थिति उन्हीं के लिए संभव है जिनके पास तर्क तथा बुद्धि की शक्ति हो। बारह नंबर, ब्राह्मणों के पैरों पर क्या गिरना, क्या ये मंदिर है? क्या ये त्योहार है? नहीं, ये सब कुछ भी नहीं है। हमें बुद्धिमान व्यक्ति की तरह व्यवहार करना चाहिए, यही प्रार्थना का सार है। तेरह, ब्राह्मण देवी देवताओं को देखो, एक देवता तो हाथ में भाला त्रिशूल उठाकर खड़ा है, दूसरा धनुष बाण, अन्य दूसरे देवी देवता कोई गुर्ज, खंजर, ढोल के साथ सुशोभित हैं। यह सब क्यों है? एक देवता तो हमेशा अपनी उंगली के ऊपर चारों तरफ चक्कर चलाता रहता है, यह किसको मारने के लिए है?
चौदह, हम आजकल के समय में रह रहे हैं, क्या ये वर्तमान समय इन देवी देवताओं के लिए सही नहीं है? क्या वे अपने आप को आधुनिक हथियारों से लैस करने और धनुष्वान के स्थान पर मशीन या बंदूक धारण क्यों नहीं करते? रथ को छोड़कर क्या श्री कृष्ण टैंक पर सवार नहीं हो सकते? मैं पूछता हूं कि जनता इस परमाणु युग में इन देवी देवताओं के ऊपर विश्वास करते हुए क्यों नहीं शर्माती? पंद्रह, उन देवताओं को नष्ट कर दो जो तुम्हें शूद्र कहें, उन पुराणों और इतिहासों को ध्वस्त कर दो जो देवता को शक्ति प्रदान करते हैं। उस देवता की पूजा करो जो वास्तव में दयालु, भला और बुद्धि में है। पेरियार की मूर्तियों के नीचे उनकी ये बात भी लिखी रहती थी, ईश्वर नहीं है और ईश्वर बिल्कुल नहीं है। जिसने ईश्वर को रचा है वह बेवकूफ है, जो ईश्वर का प्रचार करता है वह दुष्ट है, साथ ही जो ईश्वर की पूजा करता है वह बर्बर है। पेरियार ने धर्म और ईश्वर को लेकर भी कई अहम सवाल खड़े किए। उन्होंने तो ईश्वर को लेकर पंद्रह सवाल उठाए थे जो इस प्रकार हैं। क्या तुम कायर हो जो हमेशा छिपे ही रहते हो, कभी किसी के सामने प्रकट नहीं होते? नंबर दो, क्या तुम्हें खुशामद पसंद है जो लोगों से दिन रात पूजा अर्चना करवाते हो? नंबर तीन, क्या तुम सदैव भूखे रहते हो जो लोगों से मिठाई, दूध, घी आदि लेते रहते हो? चार, क्या तुम मांसाहारी हो जो लोगों से निर्बल पशुओं की बलि चढ़वाते हो? पांच, क्या तुम सोने के व्यापारी हो जो मंदिरों में लाखों टन सोना दबाए हुए हो? नंबर छह, क्या तुम व्याभिचारी हो जो मंदिरों में देवदासियां रखते हो? नंबर सात, क्या तुम कमजोर हो जो रोजाना होने वाले बलात्कारों को नहीं रोक पाते? नंबर आठ, क्या तुम मूर्ख हो जो दुनिया के देशों में गरीबी भुखमरी होते हुए भी अरबों रुपए का अन्न और दूध घी पी जाते हो? तेल बिना खाए ही नहीं नदी नालों में बहा देते हो। नंबर नौ, क्या तुम बहरे हो जो बेवजह मरते हुए आदमी बलात्कार होती हुई मासूमों की आवाज नहीं सुन पाते? नंबर दस, क्या तुम अंधे हो जो रोज अपराध होते हुए नहीं देख पाते? नंबर ग्यारह, क्या तुम आतंकवादियों से मिले हुए हो जो रोज धर्म के नाम पर लाखों लोगों को मरवाते रहते हो? बारह, क्या तुम आतंकवादी हो जो ये चाहते हो कि लोग तुमसे डर कर रहें? नंबर तेरह, क्या तुम गूंगे हो जो एक शब्द नहीं बोल पाते लेकिन करोड़ों लोग तुमसे लाखों सवाल पूछते हैं? नंबर चौदह, क्या तुम भ्रष्टाचारी हो जो गरीबों को कभी कुछ नहीं देते जबकि गरीब पशुवत काम करके कमाए गए धन की पाई पाई तुम्हारे ऊपर न्योछावर कर देता है। नंबर पंद्रह, क्या तुम मूर्ख हो जो हम जैसे नास्तिकों को पैदा किया, जो तुम्हें खरी खोटी सुनाते रहते हैं और तुम्हारे अस्तित्व को ही नकारते हैं। तो साथियों देखिए, रामास्वामी के जन्म दिवस का एनकाउंटर किस तरह से किया जाता है। ब्राह्मणों के एक भगवान अंग्रेजी कैलेंडर 17 सितंबर के हिसाब से पैदा हुए, जिनका नाम विश्वकर्मा भगवान है, और बाकी संस्कृत की तारीख में भगवानों को पैदा किया। यानी 17 सितंबर अंग्रेजी कैलेंडर की तारीख है, जिस तारीख को इरोड पेरियार पाल गडरिया समाज से पैदा हुए, वो तारीख 17 सितंबर अठारह सौ उनासी है। पेरियर जो विदेशी ब्राह्मणों के बनाए भगवानों को नहीं मानते थे, पेरियर को S C, S T, O B C and minority ने न जान पाए, इसीलिए इसी 17 सितंबर को जबरदस्ती पैदा करना बड़ा इमरजेंसी में विश्वकर्मा भगवान को करना पड़ा। तो साथियों, ये आ, मैंने आपको अभी जो ईवी रामास्वामी पेरियर नायकर जिनको कहा जाता है, उनकी पूरी पूरे ऐतिहासिक तथ्यों को और जो तर्कशील तथ्य हैं, साइंटिफिकल हैं, वैज्ञानिक हैं, और देश की जो परिस्थिति है उस पर आ, पूरा उन्होंने बड़ा उसी टाइम से खुलासा करना शुरू किया। उस सिस्टम से जो ब्राह्मणवादी, मनुवादी, जातिवादी सिस्टम इस देश के अंदर एक बड़े अंकी रूप में काम करता है, उस पर उन्होंने चोट करने का जो काम किया वो आपको मैंने बताया। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप पेरियर रामास्वामी नायकर से कुछ जरूर सीख लेंगे और ऐसे पाखंड और पूजा ब्राह्मणवाद, मनुवाद को छोड़ने का काम करेंगे और अपने विवेक से, अपनी बुद्धि से, अपने तर्कशील विचारों से अपनी जिंदगी को कामयाब बनाएंगे, अपने परिवार को कामयाब बनाएंगे, देश और राष्ट्र को कामयाब बनाएंगे। इसी के साथ मैं आपसे विदा लेता हूं। JAIBHIM, जय भारत, जय संविधान। नमो बुद्धाय। BAHUJAN DASTAK से गौतम रत्ना। और आप हमारे चैनल को ज्यादा से ज्यादा शेयर और सब्सक्राइब करें ताकि हम इसी तरह से अपने BAHUJAN महापुरुषों के इतिहास को आप तक लाते रहें और अपने बहुजनों पर हो रहे अत्याचार पर न्याय दिलाते रहें। धन्यवाद।
हमारे चैनल लाइक, सब्सक्राइब मत भूलिएगा।
BAHUJANDASTAK को शेयर, देखना JAIBHIM, जय संविधान, धन्यवाद।
जय भारत, नमो बुद्धाय।
चैनल आर्थिक समस्या से गुजर रहा है। अगर आप BAHUJAN समाज में बाबा साहेब AMBEDKAR और तथागत बुद्ध की विचारधारा को अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाना चाहते हैं तो हमें आर्थिक सहयोग प्रदान करें।
ताकि हम अपने चैनल के माध्यम से देश विदेश में समता, बंधुता, एकता और संवैधानिक अधिकारों को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचा सकें। आप अपनी सहायता राशि नीचे लिखे खाते में जमा करा सकते हैं। खाता धारक गौतम रत्ना, खाता संख्या तीन एक छह नौ पाँच सात छह आठ छह पाँच एक, I F S C code S B I N शून्य शून्य छह शून्य तीन तीन छह, बैंक भारतीय स्टेट बैंक। आप हमारे बैंक खाते का विवरण स्क्रीन पर भी देख सकते हैं।
मैं गौतम रत्ना आपका BAHUJAN फिल्म प्रोडक्शन में स्वागत करता हूं और आप हमारे प्रोडक्शन हाउस के अंदर अपना कैरियर बना सकते हैं as a film director, as a producer and actor and actress and editor and cinematographer also. अगर आपको फिल्म से रिलेटेड कुछ भी प्रोजेक्ट आपको बनवाना है तो हमारे पास में पूरा सेटअप है, जिसमें फिल्म कैमरा है, शूटिंग लाइट्स है और एडिटिंग है, सारा ए टू जेड एक ही जगह पर आपको हमारे यहाँ पर मिल जाएगा। तो दोस्तों आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं हमारे नंबर्स पर nine eight one double zero eight five seven one four और eight five one triple zero five seven one four. हमारे वेबसाइट पे विजिट कर सकते हैं W W dot film service India dot com और हमें मेल भी कर सकते हैं Gautam films production at the rate Gmail dot com पर। धन्यवाद।